ओम सायराप आपको मालूम है अविद्या अवध पुरी में एक बहुत बड़ी घतना हुई और सायत या घतना आपको मालूम नहीं होगा जब भगवान राम लंका से पुस्पग बिमान से अवध में पहुँचे अवध में पहुचने के बाद भगवान अपने राज महल में गए और सीटा माता प्रती दिन अपने सर में सेंदूर का मांग भरती थी उस मांग भरने से एक दिन क्या हुआ कि भगवान राम सीटा मा से बहुत प्रभावित हो गई और भगवान राम गदगद हो गया यह सब बात को हनमान जी ने सुन लिया कि मांग लगाने से महासिता से जब भगवान इतने प्रभावित हो गए है तो मैं क्यों ना अपने पूरे सरीर में बंदन लगा लो भगवान पूरा मेरे उपर प्रभावित हो जाएंगे उसका पतक्ष प्रमाली ही हुआ कि भगवान जब धाम को गए तब हनमान जी उसी अविध्या में हनमान गड़ी में बिराजमान हो गए और आज जो भगव उस हनमान गड़ी में हनमान जी का जो बंदन अपने माथे में लगाता है तो हनमान जी भी उस भगव की सारी संकट कष्ट स्वयम खीच लेते हैं और उसे ओम ओम कहके सुब आसिरवात देते हैं इस वीडियो से आपको यह सिच्छा लेना चाहिए कि प्रती दिन आप उठिये और हनमान मंदिर में जाकर हनमान जी के चरण सपर्स करिये और उनके बंदन को अपने माथे में लगाए जिससे हनमान जी सदेवात के उपर प्रभावित हो जाएंगे तो सभी प्रकार के प्रुदभाई है आम साहिना